हेलो एवरीवन, मैं कुलेश्वर कुमार साहू आपका फिर से स्वागत करता हूं COMPETITION WING में, which is powered by Sachdeva N P D college. तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हम एक MCQseries लाए हैं आपके लिए, cgpsc, vyapam, shikshakbharti, hostel warden, ऐसे जो है बहुत सारे एग्जाम्स के लिए। तो उसमें जो है अगली जो वीडियो है ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है, जो कि है MS office पे, है ना। क्योंकि देखिए, अगर मैं अगर मेरे पर्सनली अगर आप पूछें तो कंप्यूटर में सबसे जो ज़्यादा जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, सबसे जो टफ टॉपिक जो बोलते हैं तो वो है MS office वाला। क्योंकि यहाँ से जनरली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो शॉर्टकट की से रिलेटेड पूछे जाते हैं, शॉर्टकट से रिलेटेड पूछे जाते हैं और बहुत डीप क्वेश्चन पूछे जाते हैं अंदर अंदर में, है ना। तो बिल्कुल दोस्तों, ये वीडियो जो है क्योंकि इतना बड़ा वीडियो है और इतना बड़ा टॉपिक है ये, तो एक पार्ट में नहीं बन पाया, तो ये वीडियो मेरे दो पार्ट में है, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अभी निकट भविष्य आपके बहुत सारे एग्जाम्स हैं, है ना, जैसे कि shikshakbharti होने वाली है, hostel warden होने वाला है, और कह सकते हैं कि PSC cgpsc प्री तो होने ही वाला है, उसका डेट तो डिक्लेयर ही हो गया है। तो अब टाइम कम है, तो आज जो है ये इस वीडियो में एक स्पेशल ये है कि आप देखेंगे बीस मिनट में जो है फटाफट चालीस क्वेश्चन हम एमसीक्यू करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है ना। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट किए बिना जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं, अंत तक बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन में आ जाता है एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में स्पेलिंग चेक है तो शॉर्टकट की कौन सा यूज किया जाता है। तो देखिए, स्पेलिंग चेक के लिए कौन सा स्पेल चेक आप जानते हैं, तो जैसे ही आप control F seven sorry F seven दबाएंगे, है ना, तो एफ सेवन जैसे ही दबाएंगे आपका क्या आएगा, स्पेल चेक आ जाएगा, है ना। तो ये शॉर्टकट की आप याद रखिए कि एफ सेवन जो है किसके लिए यूज होता है, स्पेल चेक के लिए यूज होता है। अगला देखते हैं, किसी फाइल को स्थायी तौर पर रिसाइकल बिन में भेजे बिना डिलीट करने के लिए कौन से बटन का प्रयोग किया जाता है। देखिए, आप नॉर्मल डिलीट बटन दबा देंगे अपने कीबोर्ड में तो डिलीट होके कहाँ चला जाएगा, वो रिसाइकल बिन में। रिसाइकल बिन का काम क्या होता है, जो डिलीटेड फाइल है उसको कुछ समय तक वो स्टोर करके रखता है, जब तक अगर आप चाहो तो आप उसको वहां से क्या कर सकते हो, वापस आप उसको मतलब अपने डॉक फाइल में ला सकते हो, है ना। लेकिन अब अगर उसको परमानेंटली डिलीट करना है, कुछ ऐसे फाइल हैं जिनको हमको नहीं रखना है स्टोर, है ना, परमानेंट डिलीट करें, तो उसके लिए आपको शिफ्ट प्लस डिलीट का अगर आप बटन दबाएं, है ना, तो शिफ्ट और डिलीट डिलीट का जब बटन दबाएंगे तो वो क्या होगा, परमानेंटली जो है डिलीट हो जाएगा बिना रिसाइकल बिन में जाए। ओके, ये शॉर्टकट कीज हैं और यहाँ से क्वेश्चंस बनते ही हैं, बहुत importantquestions हैं, है ना। बाय डिफॉल्ट किस पन्ने पर हेडर या फुटर प्रिंटेड रहता है? सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि हेडर और फुटर क्या होता है, ठीक है। हेडर क्या होता है दोस्तों कि जैसे आपको हेडर या फुटर दोनों एक ही चीज है, ठीक है। जैसे आपको आ, मतलब हेडर पेज के ऊपर में रहेगा, फुटर पेज के नीचे में रहेगा, सबसे नीचे में। जैसे आपको कुछ एक कंटेंट लिखना है और वो टेक्स्ट या वो जो पर्टिकुलर जो कंटेंट है वो हर एक पेज में प्रिंट हो, है ना। चाहे आप हेडर डाल यूज करेंगे तो ऊपर में हर एक पेज में प्रिंट होगा, अगर फुटर यूज करेंगे तो हर एक पेज में फुटर में प्रिंट होगा। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एक हेडर यूज किया हूँ COMPETITION WING का, है ना, तो ये बाय डिफॉल्ट क्या होगा कि हर एक पेज में जो है ये हेडर जो है मुझे डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहां पे वो जो हर एक पेज में अवेलेबल रहेगा। मैं अगर कुछ नाम लिखता हूँ, है ना, संस्था का ऊपर में, है ना, फिर नीचे में, तो वो हेडर, या नीचे में अगर मुझे कुछ लिखना है लाइन तो वो फुटर, तो वो जो है एक पेज में आप डालिए हर पेज में रहेगा। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर मिल गया है तो आगे बढ़ूं कि बताऊं, तो इसका आंसर है हर पन्ने पर, ठीक है। हेडर और फुटर जो है बाय डिफॉल्ट क्या होगा, हर पन्ने पे जो है प्रिंटेड रहता है। सेटिंग्स उसको आप चेंज कर सकते हैं, बट बाय डिफॉल्ट उसका हर एक पेज में ही रहता है। आगे देखते हैं स्लाइड शो देखने के लिए कीबोर्ड का कौन सा फंक्शन की उपयोग किया जाता है। अच्छा, अगर आपको स्लाइड शो देखना है तो आप कौन सा बटन दबाएंगे, तो आप जैसे ही एफ टू दबाएंगे, ठीक है, आपको स्लाइड शो दिखाना चालू कर देगा। तो आपके कीबोर्ड में अगर आप मैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में काम करते हैं, पी पी टी you बनाते हैं, तो पी पी टी में जैसे ही आप कंप्यूटर में एफ टू प्रेस करें आपका स्लाइड शो दिखाना चालू कर देगा। तो ये शॉर्टकट की देखिए, इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन जैसा चीज़ नहीं है, इसको बस याद करना है, स्टैटिक चीज़ें हैं, है ना, तो इसको अपना ट्रिक तो ज़्यादा है नहीं इसके लिए अपने पास, है ना, तो याद करना है, इसलिए मैं इसको फटाफट बता रहा हूँ। कुछ जो एक्सप्लेनेशन की नीड है जहाँ पे वहाँ पे मैं उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप बस समझते जाइए, लर्न करते जाइए, है ना। अब देखते हैं एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर एक पेज की सेटिंग के लिए खाली स्थान मार्जिन प्रदान करता है। क्षैतिज, ऊर्ध्वाधर, ऊपर नीचे, बाएं दाएं, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ठीक है। अच्छा, एम एस वर्ड अगर आप लोग यूज करते होंगे तो आप देखे होंगे कि एम एस वर्ड में जो है कुछ इस टाइप से मार्जिन रहता है, है ना, इस टाइप से जो है मार्जिन प्रोवाइड करता है। तो वो जो मार्जिन है ऊपर नीचे दाएं बाएं चारों तरफ जो है मार्जिन प्रोवाइड करता है। तो एम एस वर्ड अगर आप लोग यूज कर रहे होंगे तो पैच सेटअप में जाके देखेंगे तो पता चल जाएगा कि वो चारों तरफ जो है क्या करता है, मार्जिन प्रोवाइड करता है। तो ऑप्शन is D. आगे देखते हैं एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में बटन दबाने पर, एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में बटन दबाने पर डायलॉग बॉक्स संवाद बॉक्स खुलता है, डायलॉग बॉक्स संवाद बॉक्स खुलता है। ये सब ये कुछ मिस्टेक है इस क्वेश्चन में, सभी सेम सेम हो गया है, है ना। आगे बढ़ते हैं। एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर में यह एक फाइल फंक्शन मतलब फनल मतलब होता है फंक्शन, है ना, फंक्शन नहीं है, है ना, फलन फंक्शन नहीं है, तो कौन सा नहीं है आपको बताना है। एम एस एक्सेल में देखिए एम एस एक्सेल का काम क्या होता है, आप लोग ऑफिस यूज के लिए यूज करते हैं इसको जनरली, टैली वगैरह में, है ना, कुछ डेटा टैली करना है, डालना है, है ना, कुछ कैलकुलेशन करना है, है ना, तो उसके लिए इसका यूज किया जाता है। तो इसमें कौन कौन सा यूज होता है ये मैं आपको बताता हूँ। तो ये एक्चुअली एस यू एम है, सम, यहाँ पे प्रिंट मिस्टेक है ये, है ना, इस पर ध्यान ना दें। सम जो है, सम का मतलब होता है एडिशन, है ना, अगर आप एस यू एम यूज करेंगे तो वो क्या होगा, सम करके दिखाएगा। जैसे ये कॉलम है, है ना, आप अगर एम एस एक्सेल यूज करते होंगे, है ना, मान लेते हैं ये सी वन है, ये सी टू है, ये सी थ्री है। मुझे सी वन में कुछ, ये आप समझ लीजिए यहाँ से एम एस एक्सेल से बहुत क्वेश्चंस बनते हैं, है ना। अब इसमें कुछ डेटा है, टू और थ्री है, इसमें फोर और फाइव है। अब मुझे इस वाले कॉलम में इनका क्या करना है, सम मतलब प्लस ऐड करके यूज करना है। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इस कॉलम को सिलेक्ट करूंगा और इक्वल टू का बटन दबाऊंगा। तो इक्वल टू जब मैं कीबोर्ड में सेलेक्ट करूंगा तो अब ये जो है क्या होगा, अब मुझे फॉर्मूला डालना होगा। तो मैं क्या करूंगा, इक्वल टू दबाने के बाद इसमें क्लिक करूंगा तो लिखा जाएगा सी वन। फिर आ, उसके बाद जैसे मुझे सम यूज करना है तो ठीक है, तो सम एस यू एम, ठीक है, C one comma C two. तो अभी क्या हो जाएगा, इन दोनों का सम इसमें दिखाएगा पाँच नौ ऐसा, एंटर कर दूंगा, पूरा सब में अप्लाई कर दूंगा। तो तो ये होगा, सम तो रहता ही है, काउंट भी रहता है और एंड भी रहता है, ठीक है। यहाँ पे जो यूज नहीं होता है वो है माइनस और प्लस। ये वाला जो फलन है, फंक्शन है, ये यूज नहीं होता, ये कीवर्ड यूज नहीं होता। आगे देख लेते हैं, लैंडस्केप क्या है, एक फॉन्ट स्टाइल है, एक फॉन्ट साइज है, एक पेज लेआउट है या पेज ओरिएंटेशन है। तो बिल्कुल आप जानते हैं लैंडस्केप और पोर्ट्रेट दो आप मोबाइल यूज करते हैं, फोटो जनरली आजकल सब न्यू जनरेशन जो है फोटोज खींचती है मोबाइल में, है ना, तो उनको पता है लैंडस्केप जब फोन को ऐसे तिरछा कर दिया जाता है तो इसको बोलते हैं लैंडस्केप, है ना। जब ऐसे करके फोटो लेते हैं तो ये होता है पोर्ट्रेट मोड, है ना। तो ये जो है पेज ओरिएंटेशन है, है ना, this is called page orientation. तो landscape and portraits are called page orientation. आगे देखते हैं, एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में खाली स्थान बटन दबाने पर find and replace dialog box open होता है। तो find and replace dialog box open करने के लिए अपने को एफ फाइव दबाना पड़ता है। जैसे आप एफ फाइव दबाएंगे फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन आ जाता है। आगे देखते हैं, किस व्यू में बैकग्राउंड कलर नहीं दिखता है, ठीक है। अगर आप लोग कंप्यूटर यूज कर रहे हैं तो बिल्कुल जानते होंगे, जैसे आप कंट्रोल पी दबाएंगे, है ना, तो प्रिंट आपको दिखाएगा। तो प्रिंट वाला जो ऑप्शन होता है, या तो फिर कंट्रोल एफ टू आप दबाएंगे तो प्रिंट प्रीव्यू दिखता है, है ना। कंट्रोल प्लस एफ टू आप दबाएंगे, है ना, तो आपको प्रिंट प्रीव्यू दिखेगा। और प्रिंट प्रीव्यू जो है क्या होता है, ब्लैक एंड व्हाइट में होता है, उसमें कलर नहीं दिखाता है। तो प्रिंट प्रीव्यू जो है आपका करेक्ट ऑप्शन है, प्रिंट प्रीव्यू में कलर, बैकग्राउंड कलर नहीं दिखता है। आगे देखिए, क्योंकि उसमें जैसे आपका पेज कलरफुल है लेकिन जब प्रिंट प्रीव्यू रहेगा तो उसे ब्लैक एंड व्हाइट ही दिखता है। आगे देखते हैं, कौन सा एक कंप्यूटर एनिमेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, एनिमेशन कौन सा नहीं है, तो फ्लैश, माया, पाइथन, फ्लिप बुक, है ना। तो देखिए दोस्तों, ये एक्चुअली फ्लिप बुक है, ये फ्लैश है आधा ऐसा, है ना। ये आपका कभी कभी क्या है, कंप्यूटर टाइप करने के बाद भी सही नहीं लेता है, ठीक है, तो अपने को सुधारना पड़ता है। तो ये फ्लिप बुक है, माया सही लिखा हुआ है, और पाइथन, तो पाइथन एक क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना। तो पाइथन जो है एक एनिमेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, this is a programming language. तो correct option is option number C. आगे देखते हैं, एक एक्सेल में सेल ई टेन में फॉर्मूला लिखने हैं तो सही विकल्प क्या है? तो मैंने बताया सही विकल्प है ना क्या है, कैसे करेंगे। तो देखिए अगर मैं मैंने जस्ट अभी थोड़ी देर पहले बताया एक्सेल में सबसे पहले मुझे कौन सा बटन दबाना पड़ेगा, इक्वल टू का। फिर उसके बाद जो सेल चाहिए वो सेल मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। इसका मतलब ये है कि सेल ए वन और बी वन में जो रहेगा वो ऐड होके सेल जो भी इक्वल चूज किया हूँ उस वाले सेल में आएगा, है ना। तो ये करेक्ट क्या है, ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, है ना, कि एम एस एक्सेल में कैसे फॉर्मूला चालू होता है, तो इक्वल टू के साइन से ही, जैसे आप इक्वल टू दबाएंगे फिर आपके पास आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको ट्राई करना है तो बिल्कुल कंप्यूटर खोलिए, आपका कंप्यूटर है तो इक्वल टू का बटन दबाइए, एम एस एक्सेल में किसी भी एक कॉलम में जाके, किसी भी एक सेल में जाके, सेल में जाके दबाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आगे देखते हैं, एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर के सेल में एक फॉर्मूला लिखने हेतु खालिस्तान चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। वही अभी जस्ट मैंने बताया, फॉर्मूला लिखना स्टार्ट करने के लिए इक्वल टू का साइन का यूज किया जाता है। तो इक्वल टू का बटन आपके कीबोर्ड में होता है, दबाएंगे फॉर्मूला लिखना स्टार्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं दोस्तों, एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में पैराग्राफ के लिए ली गई अस्थायी लेफ्ट या राइट मार्जिन को कहते हैं। तो पैराग्राफ के लिए लेफ्ट और राइट में जो मार्जिन लिया जाता है उसको कहते हैं इंडेंट। ठीक है, लेफ्ट वाले को लेफ्ट इंडेंट कहते हैं और राइट वाले को राइट इंडेंट कहते हैं। अभी जस्ट दो हज़ार तेईस में एक एग्जाम हुआ, उसमें क्वेश्चन पूछा था इंडेंट से, shikshakbharti में इंडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, है ना। तो ये है। साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है? पहले पृष्ठ पे, अंतिम पृष्ठ पे, सभी पृष्ठ पे या सम पृष्ठ पर। ठीक है, कुछ कुछ पृष्ठ पे जो है पेज होगा ऐसा टाइप का। तो मैं बता देता हूँ कि फुटर जो है अभी जस्ट शुरू में ही बताया, हेडर और फुटर जो है बाय डिफॉल्ट सभी पेज पे क्या होता है, प्रिंट होता है। तो the option number C is correct option. ठीक है, आगे देखते हैं, किसी वेब पेज को रीलोड करने हेतु किस बटन को दबाना चाहिए। ठीक है, रीलोड अब जनरली लोग इसमें मारेंगे रीलोड ही मारेंगे, है ना। रीडू तो आप जानते हैं, रीडू अंडू है ना क्या होता है, रिस्टोर ऐसा कुछ होता नहीं है। तो हम रिफ्रेश का सॉरी हम लोग क्या करेंगे, रिफ्रेश का बटन जैसे ही दबाएंगे, ठीक है, तो हमारा वेब पेज क्या हो जाएगा, रीलोड हो जाएगा, है ना। रिफ्रेश के लिए रिफ्रेश के लिए शॉर्टकट की क्या है आपको पता है, जैसे आप एफ फाइव दबा देंगे नॉर्मली जो है तो आपका वेब पेज क्या हो जाता है एफ फाइव दबाने से, है ना। देखिए ये एफ फाइव बहुत जगह में अलग अलग यूज होता है, ठीक है, लेकिन फंक्शन की अब जब आपका वेब पेज खुला है एफ फाइव दबाएंगे रिफ्रेश हो जाता है। अब सबसे ज्यादा यूज यही करते हैं आप लोग अपने कंप्यूटर में, है ना। तो रिफ्रेश करना मतलब ये होता है, क्या होता है कि वेब पेज क्या हो जाता है, वापस से रीलोड हो जाता है। ठीक है, अगला, जो सेल गाढ़ी या बोल्ड सी सीमा वाला है उसे क्या कहते हैं। तो आप लोग अगर एम एस एक्सेल देखे होंगे तो जो बोल्ड जैसे बहुत सारा सेल बना होता है, है ना, तो जो सेल बोल्ड दिखता है इसका मतलब यह है कि वही उसी में कर्सर है, वही एक्टिव सेल है, है ना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन क्या है, एक्टिव। एक्टिव सेल जो है क्या होता है, बोल्ड होता है।
आगे देखते हैं कौन सा कमांड तुम्हें प्रेजेंटेशन के पहले स्लाइड में ले जाता है। जैसे आपको अगर प्रेजेंटेशन पी पी टी यूज़ कर रहे हैं तो कौन सा कमांड यूज़ करेंगे तो आप पेज किसमें, प्रेजेंटेशन के पहले पेज में आप पहुंच जाएंगे, है ना। तो पहले पेज में पहुंचने के लिए आपको कंट्रोल प्लस होम का बटन दबाना पड़ेगा, तो आप क्या होंगे, पहले पेज में पहुंच जाएंगे। तो ये भी एक शॉर्टकट की है, याद ही रखना है, है ना। हालांकि कुछ बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, कंट्रोल बटन तो हर बार मैक्सिमम टाइम यूज़ करना पड़ता है, होम बटन आपके कीबोर्ड में होता है, होम बटन दबाएंगे, है ना, तो जिसमें विंडो का साइन छपा होता है, तो जैसे आप उसको दबाएंगे आप प्रेजेंटेशन के पहले स्लाइड में पहुंच जाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं किसी भी स्लाइड में रहे, है ना। आगे देखते हैं कर्सर को टेक्स्ट की एक पंक्ति की शुरुआत में ले जाने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। कर्सर को टेक्स्ट की एक पंक्ति की शुरुआत में, देखो एकदम स्टार्ट में लेके जाना है, है ना, फ्रंट में, तो उसके लिए कौन सा बटन यूज करेंगे फ्रंट के लिए, तो होम, ठीक है, होम बटन आप यूज करेंगे। तो कर्सर को जो है अपन क्या करेंगे, टेक्स्ट की पंक्ति के सॉरी पंक्ति की शुरुआत बोल रहे हैं क्या, हाँ पंक्ति की शुरुआत करें तो होम बटन का यूज करेंगे। ओके, आगे देखते हैं एक्सेल वर्कबुक खाली स्थान का संग्रह है। तो एक्सेल जो एम एस एक्सेल में अगर आप काम कर रहे हैं तो उसमें जो फाइल बनती है उसको क्या बोला जाता है, वर्कशीट बोला जाता है, है ना। तो एम एस एक्सेल जो वर्कबुक है वो क्या है, संग्रह है किसका, वर्कशीट का, है ना। तो वर्कशीट ही कहते हैं उसके जो फाइल जो होते हैं उनको, ठीक है। आगे देखते हैं प्रेजेंटेशन में स्लाइड में विशेष प्रभाव का उपयोग करना, स्पेशल इफेक्ट जो है, तो स्पेशल इफेक्ट जो हम कहाँ से यूज करेंगे, कहाँ से उपयोग करेंगे, तो जनरली लोग इफेक्ट्स ही मारेंगे, है ना, कि स्पेशल इफेक्ट जो है इफेक्ट में ही आएगा। बट आपको बताता हूँ दोस्तों गलत ऑप्शन है, आपको मेनू में जाके कस्टम एनिमेशन चूज करना पड़ेगा। जब आप कस्टम एनिमेशन चूज करेंगे तो जो है आप क्या कर पाएंगे, स्पेशल इफेक्ट जो है अपने स्लाइड में ऐड कर पाएंगे, ठीक है। स्पेशल इफेक्ट मतलब आप समझ रहे होंगे कि आ, कुछ टेक्स्ट को स्पेशल टाइप से रोटेट करना या ये सब चीज़ें जो स्पेशल इफेक्ट के अंतर्गत आती है, है ना। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, कस्टम एनिमेशन में जाना पड़ता है, ठीक है। फिर उसके बाद ऐड इफेक्ट का ऑप्शन में कर सकते हैं। तो ये पी पी टी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। आगे देखते हैं एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर दिनांक और समय के आंकड़ों को मानकर क्या चलता है। जब आप एम एस एक्सेल में काम करेंगे तो डेट या फिर टाइम डालेंगे, ठीक है, तो उसको बाय डिफॉल्ट वो जो है नंबर ले लेता है, नंबर संख्या, ठीक है। अब कैसे भी डालें, डेट और टाइम डालेंगे तो उसको क्या समझेगा वो जो है आ, ये एक संख्या डाला हुआ है ये समझेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको ये रख लिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं प्रिंट प्रीव्यू के लिए कौन सा शॉर्टकट अभी जस्ट मैंने बताया था, है ना। प्रिंट प्रीव्यू के लिए अपन क्या करेंगे, कंट्रोल और एफ टू जैसे ही दबाएंगे तो हमारा क्या दिखेगा, दो बार एफ टू एफ टू हो गया क्या, ठीक है। कंट्रोल प्लस एफ टू अगर अपन यूज करेंगे तो क्या होगा, अपना प्रिंट प्रीव्यू दिखेगा। आगे देखते हैं नई वर्कशीट जोड़ने के लिए, नई वर्कशीट अगर अपने को जोड़ना है तो कौन सा बटन यूज़ करेंगे, तो control plus tab, control plus space, control plus shift plus F one, ठीक है। तो नई वर्कशीट जोड़ने के लिए अपन क्या करेंगे, अल्ट और शिफ्ट प्लस एफ वन डालेंगे तो एक नया वर्कशीट जो है हमारा क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, फॉन्ट और स्टाइल बदलने के लिए किस मेन्यू को सिलेक्ट करेंगे। फॉन्ट और स्टाइल अगर आपको बदलना है तो बिल्कुल फॉन्ट और स्टाइल जिस मेन्यू में होता है उसको बोलते हैं फॉर्मेट मेन्यू, है ना। तो आप फॉर्मेट में जाएंगे तो बिल्कुल आप font size, style, font style, ये सारी चीज़ें जो है, फॉन्ट का टाइप, बोल्ड करना है, अंडरलाइन करना है, ये सब चीज़ आप किस में बदल सकते हैं, फॉर्मेट मेन्यू में जाके बदल सकते हैं, है ना। बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बट वही है कि छोटी छोटी गलतियां जो है हमको एग्जाम में बहुत भारी पड़ जाती हैं, इसलिए ये सब क्वेश्चंस जो है अपन डील कर रहे हैं। आगे देखते हैं वर्ड रैप की क्या विशेषता है। वर्ड रैप आप लोग जान रहे होंगे, वर्ड रैप क्या होता है। एम एस वर्ड जब आप यूज़ करते होंगे, है ना, तो एम एस वर्ड में क्या है कि एक वर्ड की सीमा डिसाइड कर दी जाती है, है ना, कि जैसे कि आप एक लाइन में जो है मैक्सिमम अगर आप चाहते हैं बीस वर्ड लिखना, है ना, तो बीस वर्ड के बाद अगर आप लिखते हैं जो भी इक्कीस, बाईस, चौबीस, पच्चीस जो भी, तो ऑटोमेटिकली जो है नीचे लाइन में क्या हो जाएगा, वो आके एडजस्ट हो जाएगा। इसको बोला जाता है वर्ड रैप। तो निर्धारित सीमा में टेक्स्ट को फिट करना, यही इसका सही ऑप्शन होगा, ठीक है। आगे देखते हैं, वर्ड रैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, है ना, याद रखिएगा। एम एस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम जो है, अब जूम आपको करना है, है ना, ये एकदम रिसेंट एग्जाम में पूछा गया था और दो तीन बार पूछा जा चुका क्वेश्चन है। तो एम एस पावर पॉइंट में जो है मैक्सिमम जूम होता है चार सौ परसेंट तक, है ना। आप करके देखिएगा, प्रैक्टिकल करके देखिए, चीज़ें याद रहेंगी, है ना। चार सौ परसेंट तक का जूम होता है मैक्सिमम पावर पॉइंट में, ठीक है। निम्नलिखित में से असंगत को निकालना है। असंगत कौन सा है, M S Outlook, M S Word, M S Excel, M S Access, है ना। तो इसमें से देखिए देखो दोस्तों, सबसे पहले एम एस आउटलुक के बारे में आपको बता देता हूँ। एम एस आउटलुक जो है, आप लोग पुराना जो अगर कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, मोबाइल अगर माइक्रोसॉफ्ट का आता था उसमें या तो फिर सिस्टम में, तो एम एस आउटलुक जो है ईमेल डॉक्यूमेंट मेल करने के काम आता था, ईमेल भेजने के लिए इसका यूज़ किया जाता था, है ना। तो ईमेल भेजने के लिए ऑब्वियस सी बात है कि इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये एम एस आउटलुक इंटरनेट के लिए माइक्रोसॉफ्ट का ही है, है ना। बाकी M S Word, M S Excel और एम एस एक्सेस, ये तीनों जो है एम एस ऑफिस के पार्ट हैं और इसको यूज़ करने के लिए इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, है ना। तो इन सब में अगर मैं देखूं तो सबसे अलग क्या निकलता है, एम एस आउटलुक, ठीक है। आगे देखते हैं, डॉक्यूमेंट के नीचे पहुंचने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा की दबाते हैं नीचे पहुंचने के लिए? तो पेज डाउन की दबाएंगे, होम की दबाएंगे, कंट्रोल प्लस एंड की, है ना, एंड लिखा है मतलब ये एंड है, है ना, और एंड की या फिर मतलब या डायरेक्ट सिर्फ एंड की यूज करेंगे, है ना। तो कौन सा की यूज करेंगे तो अपन क्या है पेज में नीचे जा सकते हैं। तो बिल्कुल दो तरीके से आप पेज में नीचे जा सकते हैं। होम की आप दबाएंगे तो पेज में सबसे फर्स्ट वाले टेक्स्ट में सबसे पहले ऊपर में फर्स्ट वाले में पहुंच जाएंगे, फर्स्ट रो के फर्स्ट में, है ना।
आप अगर पेज डाउन दबाते हैं या कंट्रोल प्लस एंड की दबाते हैं या एंड की दबाते हैं, अभी तीनों में जो है आप पेज के नीचे जाएंगे, है ना। लेकिन तीनों में डिफरेंस समझिए कि अगर आप पेज डाउन की दबाएंगे तो आप एक एक करके जो है नीचे आते जाएंगे, है ना। और मैक्सिमम नीचे कहाँ तक आ सकते हैं आप, जहां तक उस पेज में टेक्स्ट दिख रहा है वहां तक, है ना। उससे नीचे अगर आप हैं टेक्स्ट तो भी आप उसके नीचे नहीं जा पाएंगे पेज डाउन की में, है ना। लेकिन अगर आप कंट्रोल और एंड की दबाते हैं तो आप पहुंच जाएंगे सबसे नीचे, है ना। सबसे नीचे मतलब सबसे आखिरी वाले टेक्स्ट में पहुंच जाएंगे, है ना। एंड की दबाएंगे तो एंड की का जो यूज होता है वो होता है जो जिस लाइन में आपका कर्सर है उसके आखिरी वाले वर्ड में पहुंच जाएंगे आप, ठीक है। तो ये तीनों का डिफरेंस समझ लीजिए। एंड की में नीचे जाएंगे लेकिन पेज डाउन की में आप क्या करेंगे, ऐसे नीचे जाते जाएंगे और जहां तक पेज में आपका दिख रहा है, है ना, मतलब स्क्रीन में, तो वहीं तक ही आप नीचे तक जा पाएंगे, ठीक है। सबसे लास्ट होम की में सबसे first, control plus and key में जो है आप सबसे लास्ट वाले टेक्स्ट में, चाहे वो सौ पेज का हो या दो सौ पेज का हो, सबसे आखिरी वाले वर्ड में पहुंच जाएंगे उसके लास्ट में, ठीक है। एंड की बस आप यूज करेंगे, एंड की दबाते जाएंगे तो क्या होगा कि वो आप जिस लाइन में हो उस लाइन में कर्सर है उसके सबसे आखिरी में पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, है ना। सभी का डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे देखते हैं, गूगल सर्च इंजन से प्राप्त वेब पेज में आपकी पसंद के शब्द को ढूंढने के लिए आवश्यक कीबोर्ड का जो शॉर्टकट है वो क्या है, आवश्यक शॉर्टकट क्या है। देखिए ऐसा कुछ क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है लेकिन मैं इसको ईजी कर देता हूँ कि अगर आप कंट्रोल ई दबाते हैं, है ना, कंट्रोल ई दबाएंगे तो वो आपका यू आर एल जो मेनू है ना वो वहाँ पे पहुँच जाएगा। तो भाई अब जब अब यू आर एल में पहुँच गए हैं, है ना, तो क्या करेंगे, डायरेक्ट यू आर एल से अपने वो, वो पसंद का वर्ड क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं, है ना। तो ये कुछ इस टाइप का है, option A is correct option. बाकी आप लोग कंट्रोल एफ, कंट्रोल जेड, है ना, अंडू का और पेज डाउन का सब यूज जान रहे हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, एम एस वर्ड में उस टेक्स्ट को क्या कहते हैं जो मूल पंक्ति में ऊपर लिखा जाता है। मूल पंक्ति में ऊपर मतलब जैसे two to the power x लिखते हैं ना, तो ये मूल पंक्ति से ऊपर, इसको बोलते हैं अपन सुपरस्क्रिप्ट, ठीक है। एक होता है ऐसा एक्स टू या फिर एच टू ओ अपन यूज करते हैं ना, तो इसके लिए जब यूज करते हैं तो नीचे में जो लिखा जाता है ना टू, ठीक है, और ये जो ऊपर में, इसको बोलते हैं सुपरस्क्रिप्ट और इसको बोलते हैं सबस्क्रिप्ट, ठीक है। इसके लिए शॉर्टकट भी है, अगर आप देखिए ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है ना, शॉर्टकट की भी यूज होता है सुपरस्क्रिप्ट यूज करने के लिए, तो वो अभी जस्ट आगे आएगा, मैं आपको बता दूंगा, है ना। हालांकि बता सकता हूँ बट क्वेश्चन है आगे, मैं डाला हुआ हूँ तो वहीं डील कर लेते हैं। सबस्क्रिप्ट एच टू ओ जैसे करेक्टर के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कॉम्बिनेशन उपयोग किया जाएगा। कॉम्बिनेशन मतलब वही शॉर्टकट की का कॉम्बिनेशन, तो आप क्या यूज करेंगे, तो उसके लिए आप यूज करेंगे कंट्रोल और प्लस इक्वल का, ठीक है। आप कंट्रोल का बटन और एक साथ जो है इक्वल टू का बटन आप दबाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली आपका सबस्क्रिप्ट जो है, सबस्क्रिप्ट मतलब ये है ना, एच टू के बाद एच के बाद ये टू डालना है ना नीचे में, तो वो उसको सबस्क्रिप्ट बोलते हैं। सबस्क्रिप्ट मतलब नीचे, सुपर मतलब ऊपर, ठीक है, याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में सुपर स्क्रिप्ट के लिए किस शॉर्टकट की। अब देखिए, अब सुपर स्क्रिप्ट की बात आ गई है ना, तो वही है सुपर स्क्रिप्ट मतलब जैसे मुझे लिखना है two to the power x y है ना, या x to the power two hundred forty three, ठीक है, या जो भी आपको लिखना है, तो ये इसको बोलते हैं सुपर स्क्रिप्ट। तो सुपर स्क्रिप्ट के लिए जो शॉर्टकट यूज होता है वो control plus shift plus plus, मतलब दो बार प्लस नहीं दबाना है, कंट्रोल दबाएंगे एक साथ ही शिफ्ट और एक साथ प्लस, ये तीन बटन, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, ये तीन बटन एक साथ दबाएंगे है ना, तो आपका जो है वो क्या हो जाएगा, सुपरस्क्रिप्ट हो जाएगा। ओके, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है है ना, बहुत सारे लोगों को ये सब नहीं पता होता ये शॉर्टकट, इसलिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। आगे देखते हैं चयनित पार्ट के लिए हाइपरलिंक डालने का, हाइपर जो आप सेलेक्टेड टेक्स्ट उसमें हाइपरलिंक अगर आपको डालना है तो एक शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस के, है ना, तो कंट्रोल के से आप जो है उसको हाइपरलिंक में बदल सकते हैं, डाल सकते हैं उसमें, ठीक है। आगे देखते हैं एम एस एक्सेल में ये मिन ओ हो गया है, एक्चुअली ये है मिनिमम फंक्शन है ये, है ना, एम I N, और ये फंक्शन का, तो मिनिमम वाला जो फंक्शन है, मिन मतलब मिनिमम है ना, तो मिनिमम फंक्शन का उपयोग किस लिए करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है निर्दिष्ट रेंज में सबसे बड़ा मान ज्ञात करने के लिए कि सबसे छोटा मान ज्ञात करने के लिए, तो ऑब्वियस सी बात है सबसे मिनिमम मतलब सबसे छोटा वाला मान ज्ञात करने के लिए, तो option B is correct option. आगे देखते हैं, किसी फाइल का एक प्राथमिक और एक द्वितीयक नाम होता है, फाइल नाम को द्वितीयक नाम को और क्या कहा जाता है, ठीक है। देखिए आप जब भी कोई फाइल सेव करेंगे है ना, चाहे डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में हो चाहे इमेज फॉर्मेट में हो, ठीक है, तो जैसे आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं तो आप लिखेंगे आ, फाइल, ठीक है, जैसे मैं अपने फाइल का नाम लिखा हूँ कुलेस, तो ऑटोमेटिकली ये जो है डॉट डी ओ सी आ जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फाइल नेम और इसको बोलते हैं एक्सटेंशन, ठीक है। एक्सटेंशन जो है हर एक फाइल का होता है, वो कंपलसरी होता है, इससे पहले वाले वीडियो में इसके बारे में डिस्कस कर चुका हूँ, है ना। तो कुलेस फाइल नेम है और डॉट डी ओ सी क्या है आपका एक्सटेंशन है, है ना। तो उसको सेकंड नेम, इसको जो है फर्स्ट नेम बोलते हैं, ठीक है, और इसको बोलते हैं सेकंड नेम। तो dot D O C is extension, it is called second name. Okay, next next देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग सेलेक्टेड टेक्स्ट से फॉर्मेटिंग कॉपी करने के लिए किया जाता है। देखिए कॉपी के लिए कंट्रोल सी है, ठीक है, लेकिन अब आपको पता करना है कि कौन सा सी, शिफ्ट के साथ सी की अल्ट के साथ की कंट्रोल के साथ। तो shift plus control plus C जब आप दबाएंगे है ना, तो आपका क्या हो जाएगा, कंट्रोल सी कॉपी का है, साथ में शिफ्ट और बटन अगर यूज कर लेंगे तो जो है वो क्या हो जाएगा, कीबोर्ड में शॉर्टकट की बन जाएगा, किसके लिए, सेलेक्टेड टेक्स्ट को फॉर्मेटिंग बदलने के लिए, ओके, फॉर्मेटिंग कॉपी करने के लिए, सॉरी।
आगे देखते हैं, फॉर्मेटिंग कॉपी का मतलब समझ रहे हैं ना कि जैसे ये मैंने टेक्स्ट लिखा हुआ है, अब मुझे इसी फॉर्मेट में, इसी टेक्स्ट साइज में, इसी टाइप में जो है मुझे इसको भी बनाना है, तो मैं इसको सिलेक्ट करके जो है करूंगा और इसको यूज करूंगा, आगे करूंगा, तो फिर वो वाला फॉर्मेट जो है मेरा कॉपी हो जाएगा और नीचे वही लिखा आएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर आमतौर पर पे स्लिप पे स्लिप बनाने के लिए जो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का उपयोग किया जाता है? जनरली ऑफिस में यही सॉफ्टवेयर यूज होता है, इसलिए इसको इसका वाइड यूज है ना। पे स्लिप आप बनाएंगे तो उसके लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का उपयोग किया जाता है। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है मतलब देख लेते हैं, तो मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड तो सब यूज करते हो, एप्लीकेशन ही है, टैली भी यूज करते हो, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट तो करते ही हो। आईओएस, आईओएस मतलब आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम, तो this is a operating system, तो the correct option is option number A. आगे देख लेते हैं, एमएस एक्सेल में बाय डिफॉल्ट कितनी वर्कशीट होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। जब आप एमएस एक्सेल बनाएंगे, पहला डॉक्यूमेंट बनाएंगे, तो उसमें बाय डिफॉल्ट जो है तीन, ठीक है, थ्री पेजेस होते हैं। पेज उसमें नंबर होता है, page one two and three, ठीक है। अब उसके बाद आप चाहो तो पेज ऐड कर सकते हो आगे, बट बाय डिफॉल्ट तीन होते हैं। आगे देखते हैं, पावर पॉइंट में कौन सी दो साउंड फाइल उपयोग, अच्छा साउंड फाइल तो देखिए डॉट जे पी जी तो इमेज फाइल होता है, जी I F जो है जी I F file होता है, है ना। और इसमें एक अगर है साउंड फाइल तो एक नहीं है, है ना, ये ये वो ग्राफिकल फाइल है, तो साउंड फाइल होगा डब्ल्यू ए वी और डॉट एम आई डी, ठीक है, ये दोनों साउंड फाइल है, ऑप्शन नंबर बी, ये यूज कर सकते हैं आप। कट या कॉपी के बाद किस अस्थायी मेमोरी में टेक्स्ट संग्रहित रहता है? बहुत ज़्यादा आसान, बहुत ज़्यादा मोबाइल यूज़ करने वाले सब जानते हैं, ठीक है। आप जब यूज कॉपी सेलेक्ट करेंगे और कट या कॉपी करेंगे तो कॉपी टू क्लिपबोर्ड या कट क्लिप टू क्लिपबोर्ड लिखा रहता है ना, तो वो जो जिस आ, उसमें स्टोर रहता है, संग्रहित रहता है, उसको बोलते हैं क्लिपबोर्ड मेमोरी, है ना। क्लिपबोर्ड में आपका क्या रहता है, सेव रहता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, बयालीस क्वेश्चन थे, अभी चालीस बयालीस क्वेश्चन और हैं, है ना, इस टॉपिक से। अब मैं कोशिश किया कि जितनी जल्दी से जल्दी इसको निपटाया जा सके। अगले वीडियो में दोस्तों आ, मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, एमएस ऑफिस के अगले शॉर्टकट के साथ, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा सभी एग्जाम्स के लिए। Thank you.